Hey guys, uh, Assalamu alaikum. My name is Bilal and uh, welcome to my channel. Um, <laughs> एक और सैड न्यूज़ आ गई है, एक्चुअली सैड प्लस बैड दोनों। तो पहले तो सुना था पबजी बैन होने लगी और मैंने पबजी पे वीडियो बनाई, मैं बहुत से लोगों ने एक्चुअली पबजी पे वीडियो बनाई, मेरी तो इतनी खास वायरल नहीं हुई, ना ही मैं मतलब कि वायरल होने के लिए बनाई थी, मैंने बस अपना फ़र्ज़ पूरा किया था। और अब एक और न्यूज़ सुनने में आ गई है कि YouTube ban होने लगी है। यूट्यूब और पबजी में खासा डिफरेंस आएगा आई थिंक। पबजी के कंपेयर यूट्यूब आ जाए तो आई थिंक यूट्यूब बहुत बड़ी चीज़ है। तो YouTube ban करेंगे तो पीछे क्या रह जाएगा ऐसा, फिर फेसबुक भी बैन करें, फिर <laughs> सब कुछ ही बैन कर दें यार, पाकिस्तान में सोशल मीडिया ख़त्म ही कर दें, ताकि जो भी यंग यंग जनरेशन का, जो भी न्यू जनरेशन का फ्यूचर है वो रहे ही ना, अगर उनका मकसद ही ये है। बाय द वे मैं इस बारे में बात करना चाहूँगा थोड़ी बहुत। लेकिन पहले तो पबजी बैन होने की बात की और सबने सॉरी, जब पबजी बैन नहीं हुई थी, पबजी बैन नहीं हुई थी, लोगों ने इसको रूमर समझ के ना सिर्फ दिमाग से हटा दिया कि शायद नहीं होगी, ये सिर्फ बातें हैं और आवाम को डराने की वजह से, डराने के लिए या फिर ऐवें ही रूमर फैला दिए बस। पर नहीं, उन्होंने पबजी बैन कर दी, टेम्परेरीली बैन की है, लेकिन बैन हो चुकी है और मे बी बैन हो भी जाए, क्योंकि मैंने वकार ज़का की वीडियोस देखी हैं और उसने प्रोटेस्ट करने के बारे में बात की हुई है कि हमें प्रोटेस्ट करना पड़ेगा डी चौक में और अब इतना आसान नहीं है ये वो वगैरह वगैरह। तो what about you YouTube, कोई पबजी को अनबैन नहीं करवा सका तो यूट्यूब को कोई कैसे अनबैन करवाएगा? तो ऑलरेडी जब लास्ट टाइम YouTube ban हुई थी और हम लोग पाँच दस साल पीछे चले गए थे, अभी भी यही है। चलें ठीक है, last time I think reason बहुत ज़्यादा मतलब कि रीज़नेबल थी और उन्होंने जो भी हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में कहा था या किया था उसके बारे में आई थिंक बनता भी था और मैं एग्री करता हूँ कि तब ठीक है। लेकिन हम पाँच साल जो भी है, पाँच साल दस साल पीछे चले जा चुके थे ऑलरेडी। और अब अब देख लें, यूट्यूबर जो पाकिस्तान का बेस्ट यूट्यूबर है, सपोज़ उसके पाँच मिलियन सब्सक्राइबर हैं, तो इंडियन यूट्यूबर्स, अमेरिकन यूट्यूबर्स या वर्ल्ड पाकिस्तान से बाहर जितने भी यूट्यूबर्स हैं वो इस टाइम बीस मिलियन प्लस पे बैठे हुए हैं। सबसे जो हाईएस्ट यूट्यूबर इस टाइम चल रहा है वो टी सीरीज़ का चल रहा है, वन फिफ्टी प्लस मिलियन यूट्यूबर। तो पाकिस्तान को आइंदा पंद्रह सालों या बीस सालों में ना I think one fifty plus million achieve करने पड़ेंगे। उससे पहले तो मुझे तो नहीं लगता कि पॉसिबिलिटी है, क्योंकि वो हमसे बहुत आगे जा चुके हैं, उनका कंटेंट हमसे बहुत ज़्यादा आगे जा चुका हुआ है। तो कैसे पॉसिबल होगा कि हम लोग यूट्यूब में वर्ल्ड को कम्पीट कर सकेंगे अगर ये दोबारा बैन लग जाता है तो? तो आई थिंक पबजी यूट्यूब पे बैन नहीं लगना चाहिए बिल्कुल भी। और इसका एक सोल्यूशन है जो वैसे ही मेरे माइंड में आया, पर पता नहीं कितना सॉलिड आई मीन सोल्यूशन मैं बताऊंगा या नहीं, बट सोल्यूशन ये है, सपोज़ इन्होंने एक रीज़न बताई है कि यूट्यूब चीफ जस्टिस जो भी था उन उसने कहा है कि यूट्यूब को बंद करें, यूट्यूब पे बहुत कुछ गलत हो रहा है अपलोड। तो ठीक है, सपोज़ मैं एक यूट्यूबर हूँ और आप भी एक यूट्यूबर हैं, आप अच्छा कंटेंट बनाते हैं, मैं गंदा कंटेंट बनाता हूँ। अगर मैं एक गंदा कंटेंट बनाता हूँ, इसका मतलब ये नहीं कि आप यूट्यूब बंद कर दें मेरी वजह से। आ, इसका सोल्यूशन ये है कि सपोज़ मैं गंदा कंटेंट बनाता हूँ, आप मुझे वार्निंग दें कि यार आप गंदा कंटेंट बनाते हैं, हमारे माशरे में फ़र्क पड़ रहा है, आप यूट्यूब को बैन सॉरी अपनी यूट्यूब को कंटेंट को सही करें और अपनी पुरानी वीडियोस डिलीट करें। आई थिंक ये सोल्यूशन है, ना कि आप पबजी को सॉरी यूट्यूब को ही बैन कर दें। पबजी मेरे दिमाग में आई जा रही है क्योंकि पबजी को भी बैन करने की वीडियो मैंने बनाई थी इस वजह से। तो आई थिंक यूट्यूब का सोल्यूशन यही है, जो भी कंटेंट गलत बना रहा है, एटीन प्लस कंटेंट बन रहा है, गालियाँ दे रहे हैं, आई थिंक उनका यही सोल्यूशन है कि उनको वार्निंग दी जाए, ना कि आप यूट्यूब को प्रॉपर बैन कर दो। उनकी रीज़न सही है कि यार यूट्यूब पे बहुत गलत काम हो रहे हैं, लेकिन उसका बिल्कुल भी ये नहीं है कि आप यूट्यूब को बैन कर दो। हल यही है कि आप यूट्यूब पे जो भी गलत कंटेंट बना रहा है उसको वार्निंग दो, अगर वो फिर भी वही करता है तो उसका चैनल बैन कर दो, उसका चैनल परमानेंटली बैन कर दो। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप कई लोगों का रिज़्क बंद कर दो और कई लोगों का फ्यूचर ख़त्म कर दो। और एज अ प्रोफेशनल प्लेयर, मैं टेकन सेवन का प्लेयर हूँ प्रोफेशनल, उसके बारे में मैं ये कहूँगा इन केस के मैंने यूट्यूब पे काम रिसेंटली शुरू किया और uh, मेरा प्लान था कि इसको मैं आगे ग्रो करूँ। मैं ऑलरेडी Twitch पे काम कर रहा हूँ और और भी uh, मेरा सोशल मीडिया स्ट्रॉन्ग है, लेकिन यूट्यूब स्ट्रॉन्ग नहीं है। अब मैं यूट्यूब पे काम करना शुरू किया था तकरीबन एक से डेढ़ महीना हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आई मीन सपोर्ट मिल रही है लोगों की। लेकिन सपोज़ अगर YouTube ban हो जाता है तो मैं कुछ भी नहीं कर सकता, क्योंकि most of the I think मेरा फ्यूचर यूट्यूब पे डिपेंड करता है काफ़ी हद तक, क्योंकि बाकी सोशल मीडिया मुझे वो अर्निंग नहीं प्रोवाइड कर सकता जो कि यूट्यूब प्रोवाइड कर सकता है। तो मेरे ख्याल से अगर आ, एक साल बाद या छः महीने बाद या तीन महीने बाद यूट्यूब अगर बैन हो जाती है पाकिस्तान में, तो उसका एक ये हल है कि शायद मैं पाकिस्तान से मूव कर जाऊँगा, शायद दुबई चला जाऊँगा, शायद जापान या वहाँ चला जाऊँगा जहाँ पे मुझे अपने लिए फ़ायदा नज़र आएगा, क्योंकि मैं मैरिड हूँ, मेरी एक बेटी है छोटी सी और मेरे माँ बाप हैं जिन जिनको यानी कि मेरे सारे घर का सर्कल मेरी वजह से भी चलता है और, और आई मीन मोस्ट प्रोबेबली मुझ पर डिपेंड करता है। तो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहूँगा कि मैं एक अपना हाथ काट के किसी को दे दूँ। तो डेफिनेटली मैं मूव कर जाऊँगा पाकिस्तान से और।
बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन फिर इसके अलावा कोई हल भी नहीं होगा। बहरहाल ये तो एक मेरी, मेरे जाने या ना जाने से फ़र्क नहीं पड़ता। मसला इसका ये सोल्यूशन ये है कि यार आप यूट्यूब का बैन ना करें, आप इसका एक सोल्यूशन जो मेरे ख्याल से मैंने बताया कि जो भी गलत कंटेंट बना रहा है उसको बैन करो यार, ना कि आप यूट्यूब को बैन कर दो। और इंशाअल्लाह उम्मीद तो यही है कि इन लोगों की समझ में आएगा कि हम लोग कितना पीछे चले जाएंगे, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल। तो वो पंद्रह दस साल बीस साल पीछे जाने से बजाय ये अच्छा है ना कि आप किसी को बैन कर दो जो कि गलत काम कर रहा है। तो इसका मेरे ख्याल से पॉजिटिव जो यही है मेरे मेरे माइंड में आ रहा है। बाकी उम्मीद करते हैं, मैं अपनी गवर्नमेंट से भी यही रिक्वेस्ट करूँगा और बाकी लोगों से भी यही रिक्वेस्ट करूँगा कि यार जो गलत काम कर रहे हैं, जो गलत कंटेंट बना रहे हैं, ना बनाओ। आपके लिए भी बेहतर है, हमारे लिए भी बेहतर है। कंटेंट की कौन सी कमी है, आप जो भी सोचोगे वो कंटेंट बन सकता है आपके। आई मीन आप दुनिया में ज़िंदगी में कुछ भी कर रहे हो ना, उसका कंटेंट बना सकते हो आप। ज़रूरी नहीं कि आप गालियों का सहारा लो, ज़रूरी नहीं कि आप गलत चीज़ें पोस्ट करो तो आपका चैनल चलेगा। तो वैसे भी हराम के ज़मरे में आता है आई थिंक, तो हराम कमाने से बेहतर है आप हलाल की तरफ जाओ और एक अच्छा कंटेंट प्रोवाइड करो दुनिया को, ताकि आपकी रोज़ी भी हलाल हो जाए और ये जो बैन होने का जो सिलसिला चल रहा है ये भी ख़त्म हो जाए। और मैं टिकटॉक वगैरह वालों को भी यही कहूँगा कि जो कंटेंट गलत बना रहे हैं, टिकटॉक का भी सोल्यूशन यही है और टिकटॉक को भी बैन करने का फ़ायदा नहीं होगा। टिकटॉक का भी सोल्यूशन यही है, जो कि गलत कंटेंट बना रहा है उसको बैन कर दो, उसको वार्निंग दे के बैन कर दो अगर नहीं मानता तो। मेरे ख्याल से किसी भी सोशल मीडिया को बैन करने से आ, पाकिस्तान पीछे जाएगा, आगे नहीं जाएगा। तो आई थिंक ये सोल्यूशन है। बाकी आप लोग कमेंट्स में बताएं कि मैं किस हद तक सही कह रहा हूँ। और हाँ, thank you so much guys. इंशाल्लाह उम्मीद करते हैं कि पबजी और यूट्यूब दोनों बैन नहीं होंगी और पबजी अनबैन हो जाएगी इंशाल्लाह। Thank you so much, see you in the next video. Thank you, bye.